Good evening traders, hello investors and traders, आप सभी का स्वागत है vivek mishra trading में। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं वो Tata Steel BSL Limited का शेयर है। देखिए दोस्तों, अभी जो करंट वैल्यू trade कर रहा है ये thirty eight rupees eighty five पैसे पे फाइव परसेंट की लगभग आज भी ग्रोथ दिखाया है। तो इसकी financial condition, chart view, target सब कुछ हम लोग विस्तार से इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है क्योंकि इसका जो चार्ट एनालिसिस है वो थोड़ा टफ है, थोड़ा टाइम लगेगा आपको एक्सप्लेन करने में, तो इसलिए वीडियो पे बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। तो देखिए traders, Tata BSL, Tata Steel BSL का जो अभी करंट प्राइस चल रहा है thirty eight rupees seventy five पैसे चल रहा है। फोर पॉइंट फोर फाइव परसेंट की ग्रोथ दिखा रहा था जब मार्केट क्लोज हुआ है। ईपीएस माइनस में सेवन पॉइंट थ्री फाइव है। मार्केट कैपिटल जो है thirty nine point three six four billion के करीब है। डिविडेंड यील्ड जीरो परसेंट है इसका, Company डिविडेंड यील्ड नहीं प्रोवाइड करती है। फाइनेंशियल कैपिटलाइजेशन, आइए इसकी फाइनेंशियल कंडीशन को देख लेते हैं। तो देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है thirty nine point three six four billion rupees है। नंबर ऑफ एम्प्लॉयज जो है इनके twenty seven point seven seven nine के है, मतलब सत्ताईस हजार से ऊपर है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स देख लीजिए एक लाख पाँच हजार से ऊपर है। एवरेज वॉल्यूम जो है टेन डेज का four point five zero seven million है। तो प्राइस हिस्ट्री में देखिए आपको वहाँ पे दिख रहा है। फिफ्टी टू वीक हाई जो है शेयर का अभी करंट वैल्यू आज ही लगाया है। Fifty two week high thirty eight rupees ninety पैसे तक गया है शेयर, और फिफ्टी टू वीक लो जो है पंद्रह रुपये दस पैसे है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो Company हंड्रेड परसेंट का रिटर्न दी है अपने फिफ्टी टू वीक लो से फिफ्टी टू वीक हाई के बीच में, उससे भी ज़्यादा का रिटर्न दिया है क्योंकि फिफ्टीन का फिफ्टीन करेंगे तो आपको पता ही है आपको एक्स्ट्रा मिला है लगभग। तो बैलेंस शीट देखिए, बैलेंस शीट में नेट डेप्ट एमआरक्यू जो है इनका one hundred thirty eight point seven zero five billion के करीब है। टोटल एसेट एमआरक्यू क्यू है, है जो three hundred eighty point one nine eight billion के करीब है। आइए इसका ट्रेंड देख लेते हैं। तो जब से लॉकडाउन खुला है उसके बाद का ट्रेंड देखिए अपवर्ड टाइप का ही है, तो ट्रेंड के साथ चलना चाहिए ट्रेडर्स, बहुत अच्छी बात है। Company देखिए यहाँ पे अपडेट होने में एक दिन का टाइम लेता है। आ, ये जीरोधा का आपको मैं दिखा रहा हूँ, वहाँ से ये डाटा मिला है। मंथली रिटर्न जो है forty one point four eight percent है, ईयरली रिटर्न thirty two point nine six percent है। फिफ्टी टू वीक हाई देखिए इसमें थर्टी फाइव ही है क्योंकि ये कल अपडेट होगा उसकी वजह से। फिफ्टी टू वीक लो तो सेम ही रहेगा क्योंकि फिफ्टी टू वीक में अभी कोई चेंज नहीं आया है। देखिए पंद्रह रुपये दस पैसे है। मार्केट कैपिटल अगर करोड़ में करें तो थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड थर्टीन करोड़ है। तो ये हो गए इसके रिटर्न पे बात। आइए क्वार्टरली रिजल्ट को अच्छे से जान लेते हैं। मैं कंपैरिजन भी आपको बता देता हूँ। तो जून से देखिए अभी तो कितना शानदार ग्रोथ हुआ है, लगभग डबल का ग्रोथ किया है, twenty six thou-, twenty सिक्स बिलियन रुपीस था जून का रेवेन्यू, इस बार का जो है 55 बिलियन आया है। नेट इनकम देखिए पिछली बार माइनस में था क्योंकि कंपनियां बंद थी तो उसकी वजह से लॉस में रहा नेट इनकम। देखिए माइनस कितनी शानदार रिकवरी किया है, 3.42 बिलियन रुपीस रिकवरी। तो मतलब इस तरीके से Company कितनी ज़्यादा पोटेंशियल्स रखती है आपको साफ-साफ नजर आ रहा है। तो Company है तो बहुत शानदार। ईपीएस जो है 0.93 कर लिया है इन्होंने, माइनस से तो अच्छा किया है। देखिए वाई एंड वाई अगर जून क्वार्टर में देखें तो उन्होंने शो कर रखा है कितना भयंकर गिरावट आया है लास्ट ईयर के रिजल्ट से जून के क्वार्टर में। बट इस बार इन्होंने जैसे ही लॉकडाउन ओपन हुआ है इन्होंने अपना सब कुछ संभाल लिया है अच्छे खासे से, अच्छी खासी ग्रोथ के साथ। 2018 जैसा सब कुछ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों, अभी मैं आपको चार्ट देखूंगा तो आपको अच्छे से समझा पाऊंगा, तब मैं आपको बताता हूँ। देखिए कैश ऑन हैंड जो है 8.98 बिलियन रुपीस है, 200% की लगभग ग्रोथ आई है लास्ट ईयर के मुकाबले, तो बहुत शानदार बात है। और लास्ट टाइम का जून क्वार्टर का रिजल्ट में कैश ऑन हैंड दिखाया नहीं है। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू जो है वो भी देखिए इंक्रीज हुआ है, लास्ट क्वार्टर का कम था, इस क्वार्टर का ज़्यादा है। आइए अब इसकी Company के बारे में जान लेते हैं। जो लोग अच्छे से नहीं जानते हैं उनको भी जानना जरूरी है और जो जानते हैं वो थोड़ी सी और अपनी इंफॉर्मेशन अपडेट कर लें। तो Tata Steel BSL जो है third largest secondary steel producer है। All over steel producing capacity जो है इसकी 5.6 मिलियन टन पर एनम है। तो बहुत शानदार स्टील बनाने में माहिर है Company, काफ़ी शानदार इसका प्रोडक्शन है। Company का देखिए इंटायर वैल्यू जो है चेन स्टील मैन्युफैक्चरिंग की वो भी बहुत शानदार है। बोर्ड रेंज मतलब काफ़ी सारे रेंज में स्टील प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं, हाई वैल्यू से लेके डाउन स्ट्रीम छोटे वैल्यू तक के। तो बहुत शानदार Company निकल के आ जाती है। मैं आपको इसका इसमें देखिए लिख नहीं रखा है, मैंने नोट कर रखा था। तो जो इसका हेडक्वार्टर पड़ जाता है वो कोलकाता इंडिया में है। जब ये Company फाउंड की गई थी जनवरी 7 1938 में फाउंड की गई थी। अब आइए इसी पे बात कर लेते हैं इसके बारे में और अच्छे से। तो देखिए जो हम लोग टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, मूविंग एवरेज, उसके टॉल पिवटॉल से रिजल्ट डिसाइड होता है कि बायर्स को बाई सेल होल्ड क्या करके चलना चाहिए। आइए उससे पहले चार्ट देख लेते हैं, फिर आपको मैं फाइनल कॉल दूंगा कि बाई करना चाहिए या नहीं। तो चार्ट देखिए काफी कुछ था इसमें समझाने के लिए, तो लंबा लग जाएगा थोड़ा टाइम। देखिए इसमें जो 26 मैं क्यों बोल रहा था कि 2018 वाला अगर ये देखिए सेम वही बार बार आ रहा है, 10 दिसंबर के टाइम पे सेम वहीं पे पहुंच रखा है प्राइस। अभी थर्टी एट, थर्टी सेवन पे चल रहा था ये जब क्लोज हुआ है, इसमें तो नहीं वो वैल्यू दिखा रहा है 39 वाली, बट सेम वही वैल्यू है। जब मार्केट खुलेगा तो उससे फर्क नहीं पड़ता। आप देखिए तो जो अभी है इसको 10 दिसंबर 2018 का सेम वहीं पे पहुंच गया है। अगर उसको ब्रेक किया तो इसमें दो पॉसिबिलिटी निकलती है, या तो, तो 44 को अगर ये 44 को पार कर दिया तब तो इसमें आपको गजब की शानदार रैली बनती हुई दिखाई देगी, क्योंकि लास्ट टाइम जब इसने ऐसा किया था तब ये शेयर 80 से भी ऊपर और काफी ऊपर गया था। तो अभी जो नए जुड़ रहे हैं उनको क्या करना है, अगर वो करंट वैल्यू पे बाई करते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए देखिए स्टॉप लॉस जो लगाएंगे थर्टी फाइव रुपीज़ एट्टी फाइव पैसे पे, long term के लिए स्टॉप लॉस लगेगा थर्टी थ्री रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे पे। शॉर्ट टर्म का जो Target रहेगा फोर्टी फोर रुपीज़ फिफ्टी पैसे का है। क्यों यही रखा है मैंने शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि देखिए ट्रेडर्स अगर इस वाले पॉइंट तक ये पहुंच जाता है तो दो पॉसिबिलिटी है, अगर यहाँ पे वापस से अपना न्यू सपोर्ट बना लेता है तो Company को आपको बहुत शानदार मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। 2017 वाला सेम रिपीट पैटर्न ये Company दिखाने वाली है, तो उसकी वजह से आपको शानदार ग्रोथ मिलेगी। इसीलिए जो long term का Target मैंने आपको बताया है वो 70 से प्लस का रहेगा। तो अगर ये पहला शॉर्ट टर्म वाला Target अचीव होता है तो अगर वहां पे सस्टेन रुक जाती है Company, अगर उसी के पास में ही अपना बार्स बनाने लगती है, कैंडल्स बनाने लगती है, तब आपको बहुत जल्दी ही 70 वाला Target भी आता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि Company के पास पोटेंशियल है और ग्रोथ है। देखिए ओवरऑल कॉल भी जो शेयर पे निकल के आ रही है वो भी बाय की है, ये मंथली, वीकली और डे वाइज सब पे आ रही है। Thanks guys for watching this video. अगर आपका इस शेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा।